तो गाईज वेल्कम सभी का स्वागत है गाईज एक नए वीडियो में एक नए मौटिवेशनल वीडियो के साथ सभी को क्यारी सियुट खुनि तो गाईज यार ये वीडियो बहुत मसता है इसको मैं बहुत शॉर्ट में बनाया हूँ क्योंकि या टाइम बहुत कम था और मेरे को बाक्ति मैं को क्षिक्शन भी करने थी तो मैंने बहुत ही शॉट है तो गाईज आज का टॉपिक है ड्रीम लेवन पर या विजन लेवन पर या किसी भी एप पर टीम कैसे होते है जी एल टीम कैसे बनती है स्मॉल लीग टीम कैसे बनती है और क्या-क्या फैक्टर्स होते हैं इसके ऊपर यह तो गाईज जर्नी बहुत मस्त है तो थोड़े से बताऊँगा पंदरा मिनिट की वीडियो में पूरा करते है तो गाईज पहले मैं आपको एक टीम दिखाता हूं या फिर लास्ट में आपको यह टीम दिखाता हूं तो टीम कैसे बनते हैं इसके आपके छे फेसे होते हैं और छे फेसे आपको कैसे कैसे करने है एक एक फेस का थोड़ा थोड़ा आइडिया मैं दोंगा तो यह आइडिया देना काफी जरूरी है क्योंकि यह फेसे भी काफ देखो सुनो एनलिसिस होता क्या है आपको पहले मैच के बारे में जानकारी लेनी होती है उसमें क्या क्या चीज़े होती है पिच्छ टॉस प्लेयर्ज और साथी साथ यहां पर जो स्टेडियम है उसमें लास्ट पांच ODI T20 टेस्ट मैच जो भी हुए हैं उनके बारे में इन दोनों टीम के जो लास्ट पांच मैच हुए हैं उनके बारे में सारी इन्फॉमेशन निकाले है अब यह इन्फॉमेशन आप कैसे निकाले हैं या तो आप गूगल पर जाओ क्रिक्ट की इतनी सारी ओपिशल वेबसाइट्स हैं उसके यह डेटा अवेलेबल या फिर आप क किस ट्रीमर पर विश्वास करना है उसके लिए आप उसके डेटा को थोड़ासा क्रॉस Ch baldü दो तिन दिन तक क्रॉस Ch counted करो जिस ट्रीमर का डेटा आपको वैलिड लगेगा उस ट्रीमर का डेटा लिजआ क्रों यह पैण अब गाईज ये तो हो गई analysis की बाद analysis में आपको ये सारी चीज़े analysis करके एक जगे note down करने के बाद आप लोगों के पास होगा data और data के थुरू होती है prediction जब आपके पास ये सारा data होगा तो आप dream level पर कुछ important चीज़े देखते हैं जैसे की इस pitch पर toss करके क्या क्या हो सकता है कि ये pitch balanced है batting के लिए है या फिर spinners के लिए है ये सारी information आपको top में दिखाई देती है कहां दिखाई देती है top में जब आप trade team करते हो अगर balanced pitch है इसका मतलब spinners को भी फायदा पेसर को भी और batsman को भी अगर batting pitch है तो batsman opener batsman तहाँ पर तोड़ चल सकते हैं अगर fast ballers को फायदा है तो वो भी लिखा होगा mention होगा वहां पर batsman और fast ballers दोनों की चलने की पूरी पूरी मीड है हाँ अगर balanced pitch होता है तो आप लोगों को जो openers होते हैं उन पर होता है खत्रा तो इसलिए बोलते हैं high risk high reward player ठीक है अब बात करते हैं trump card player जो की है दूसरा analysis का face जो की हमारा दूसरा main point ड्रीम 11 पर सबसे ज़ादा लोग खेलते हैं इसलिए सबसे ज़ादा data वहां पर available होता है वहां पर 0 से 30% में जो लोग खेलने वाले होते हैं playing 11 में वो लोग बनते हैं trump card players मतलब उनी में से दो या तीम लोग बनाते हैं आपकी trump card players की पूरी गुठी को अब उन में से कौन से players चलेंगे कौन से नहीं चलेंगे ये आप लोगों को जो data आपने ढूंडा था उसमें से देखना पड़ता है कोच कुछ changes करता है कोई नया player लाता है तो वो भी होता है trump card player तो ये दो चीज़ें बता दी analysis और trump card player तीसरी चीज़ captain किसे बनाए वाइस captain किसे बनाए जो लोग P20 खेलते हैं उनको मैं बता दू जो आपके trump card player होते हैं तो हमेशा उन में से कोई एक player captain वाइस captain बनता है और एक normal player captain वाइस captain card player आप card dream 11 में आता है बट जरूरी नहीं है कि वो captain या वाइस captain बनाए ओडियाई में चीज़ डिफरेंट है T20 में चीज़ डिफरेंट है T20 चोटा है तो अगर 40-50 run भी मारे तो भी वो वाइस captain captain बन सकता है अगर वो catch कुछ पकड़ ले बट ODI में थोड़ा सा डिफरेंट हो जाए उसके बाद गाइस बहुत वेंजी जो लोग नहीं analysis करते हैं क्या बॉलर्स के बारे में एक जिसको ध्यान से analysis करें कि वो first inning में कितनी विकट लेता है और वो second inning में कितनी विकट लेता है दोनों टीम के 5-5 बॉलर्स है दस बॉलर्स को पूरा पूरा analysis करो कि इसके first inning के average कैसे है इसके second inning के average कैसे है इसका first inning में कितनी विकट है इस stadium में first inning में क्या करता है इस stadium में second inning में करता है जब आपके पास यह data होगा तो आप बता पाएंगे कि अगर toss यह team जीतती है तो किस अगर को चुने toss अगर यह जीतती है तो किस बॉलर्स है यह सब data driven prediction है उसके बाद गाई अब लोग पूछते हैं कितनी टीम बनाएं क्या टीम बनाएं कैसी टीम बनाएं guys अगर आप लोग इस बात को समझते हैं एक team से कितना मुश्किल है किसमत चल गई तो जीत जाओगे आपको different combinations try करने पड़ेंगे आपको अपने दो तीन trump card players को captain wise captain बना के देखना पड़ेगा आपको different combinations के साथ कुछ team में बनाने पड़ेंगे मैं number नहीं बताऊंगा क्योंकि सब लोग फिर वो बनाना स्टार्ट कर देंगे बट आपको different combinations बनाने ही पड़ेंगे अब गईज बात करते हैं कुछ combinations के team structures की जिन लोगों को नहीं पता है अगर आप pro dream level जैसे format में खेलते हो बहां पर आप जादा ballers भी ले सकते हो जादा batsmen भी ले सकते हो अगर आपको पता है इस pitch पे विक्टे नहीं करेंगे तो आप bats excellent match, 6 batsmen चले थे उस match तो आपको अपने combinations में कुछ ऐसी team भी बनानी चाहिए जिसमें 6 batsmen हो या 6 ballers हो या 7 ballers ये वाली team में कैसा वापिसादाता है बट अगर किस्मत चल गई तो आपको बहुत कुछ वापिसादाता है तो guys आपको batting combination, rolling combinations वाली team भी बनानी चाहिए चाहें वो चले या ना चले जो लोग G.L. खेलते हैं उनको ये बनाना small league, अब बात करते हैं small league, small league में क्या problem है, small league में आपको ये बात समझ ही नहीं आते कि आपको team में क्या रखना है, क्या नहीं रखना है small league में all rounders को captain wise captain बनाना जाता, better option रहता है, batsman या बोलर को 10 में से 6 मैचों में all rounder को captain wise captain बनाना better, क्यों? क्योंकि small league में आप 1v1 खेल रहे हैं, अगर आपका batsman fail हुआ, आप और वो captain हुआ, आप खत्म हो जागे, बट अगर आपका all rounder fail हुआ, in the sense, bowling में fail हुआ, तो शायद batting में आपको रन मार दे, और आपकी captain से के points बनाना, small league में 6-5 का combination जादा better रहता है, अगर आपको पता है, सामने वाले team बहुत कमजोर है, तो आप 7-4 या 8-3 का combination try कर सकते हैं small league के, small league में आप लोग छोटा पैसा डाल कर जादा पैसा कमा सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर 1v1, 1v2, 1v3 मतलब एक बंदा, दो लोगों के खिलाप या 3 लोग खिलता है, बट उसमें कभी कवार investment भी करनी पड़ती है, जाता, अगर आप 29 सो रुपए डालते हैं, चार member का contest केलते हैं, 10,000 रुपए जीते हैं, competition पिर चार लोगे बीच में, बट वो चार लोग दिमाग से खेलेंगे, dream 11 में अगर 100 लोग खेल रहें तो उसमें से 40 लोग तो ऐसे होंगे, जिनको पता ही नहीं करना किया, बचते हैं 60 लोग, 60 में से 30 लोग भेड़ चाल, भेड़ चाल, बचते कितने हैं, 30 लोग, 30 में से 10 लोग, थोड़ा सा अपना दिमाग, थोड़ा सा streamer का दिमाग, थोड़ा सा team copy, थोड़ा सा ये, थोड़ा सा वो, बचते कितने हैं, 20 परसेंड, अब वो 20 परसेंड में से, कुछ लोग अपना captain, vice captain चुनने में बहुत गलती कर देते हैं और उस वज़े से उनकी team हो जाती है, बाकि उनके players होते हैं ठीक वो कितने player होते हैं, 15% अब बज़ते हैं 5% वो 5% वो लोग होते हैं, जिनका vice captain, captain होता है, trump card player इसी लिए कहते हैं, low selection वाला player चीत गया, तो उनकी team चल जाती है उन 5% लोगों तक आपको पहुँचने के लिए, उपर का जो सारी बात बताईए, वो करना पड़ेगा अगर आप ऐसा कुछ करते हो, आपका बहुत अच्छा चांस है, कुछ कर दिखाने का तो guys मैंने आपको सारी चीजे detailed में explain करी है, रिप्या ध्यान से वीडियो को देखे, बहुत बजाएगा और मैं अब आपको दिखाता हूँ, एक बहुत ही मस्त टीम जो मैंने बनाई थी, इंडिया वर्से शिलंग का वर्ल्ड का फ्लैक के लिए दुख होगा देखकर, मुझे बहुत दुख हुआ था, पस एक टीम मिस होई और उससे पूरा पूरा रैंक बन मिस होई या, क्या बोले है, दो चीजे मोले है, बट कुई तो guys ये थी मेरी टीम, दुख होता है, जब मैं इस टीम को बार बार देखता हूँ, खुशी भी होत पेस है, दस प्लेयर ड्रीम टीम के लाना उस मैक में बहुत मज़ा आया था, बहुत है, बस कुलदीप यादफ की जगे मौहमब सिराज और ग्यारा के ग्यारा प्लेयर ड्रीम टीम, बन सकती है, बन सकती है, मैनत करोगे, एनलिसिस करोगे, मोटिवेट रहोगे, दूसरे को इंसपायर करोगे, दूसरे की बेस्ती करने की जगे, अपने आपको इंसपायर करोगे, तो ऐसे टीम बन सकता हूँ, तो आप भी ला सकते हो, इनसान है हम सारे, मैनत करोगे, तो दस या ग्यारा भी आएगी, और अगर कुलदीप यादफ की जगे, सिराज होता, तो ये बट इस टीम में भी कुल्दीर जादम ने बर्वाटा तो गाइस यार टीम आप बहुत सोचकर बनाते हैं टीम में आप बहुत महिनत करते हैं इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कुछ ऐसा करके देखिए आप लोगों को बहुत बहुत बदा मेहनत करिए, try करिए, prediction खुद भी करने का try कीजिए, in the sense खुद के लिए prediction try कीजिए, confidence बढ़ता है, ऐसी teams देखकर मुझे भी confidence बढ़ता है, तभी मैं वर्ल्ड कप में बहुत प्यारी-प्यारी predictions बढ़ता है, यही मेरी journey की starting थी, और आज मैं करते-करते यहां करता है, वर्ल्ड कप ने मेरी journey चेंज कर दी, dream level की, और मुझे बहुत सारा confidence बढ़ता है, तो guys पीछे ना हटो, महनत करो, कोशिश करो, लगन से पूरी महनत करो guys, आप बनाते हैं, dream team, कोशिश करने वालों की हर्द नहीं होती है guys, यह किसी ने कहा था, तो आप भी कोशिश करते हैं, आप यह तो like करो, comment करो, दिल से कहता हूँ, देख को पूझे हो, भाए भाए बाए बाए